Allergy नाम तो सुना ही होगा, एलर्जी। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे egg allergy, यानी कि अंडे से होने वाली एलर्जी। ये एलर्जी क्यों होती है, किस वजह से होती है, क्या-क्या इसके साइन और symptom होते हैं और इसके क्या-क्या कारण होते हैं, और इसका ट्रीटमेंट किस तरह से करना चाहिए। तो सब कुछ जानने के लिए बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है जब्बार हुसैन और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel study with Hussain. तो चलिए शुरू करते हैं egg allergy. तो एग जो होता है मोस्ट कॉमनली बच्चों में सबसे ज़्यादा कॉज कराने वाला एक एजेंट होता है, यानी कि ये एग जो होता है बच्चों में सबसे ज़्यादा एलर्जी कॉज कराने वाला एक एजेंट होता है। Egg allergy कुछ मिनटों तक या कुछ घंटों तक देखने को मिल सकती है। एग खाने के बाद या उन फूड का इस्तेमाल करने के बाद जिसमें एग मिक्स होता है, उनका इस्तेमाल करने के बाद जब आपको एलर्जी हो जाती है तो उसको egg allergy बोलते हैं। ये एलर्जी कुछ मिनटों तक या कुछ घंटों तक रह सकती है। तो इसके जो मोस्ट कॉमनली symptom देखने को मिलते, मिल सकते हैं आपको, उसमें जो हो सकता है आपको स्किन रैशेस हो सकती है, यानी कि स्किन के ऊपर रैशेस देखने को मिल सकते हैं। Hives हो सकता है, यानी कि पित्ती का उछलना, आपने सुना ही होगा पित्ती उछल रही है, तो वो पित्ती जो होती है एलर्जी के कारण होती है, किसी तरह से एलर्जी हो जाती है। तो यहाँ पर egg allergy है तो egg allergy से भी पित्ती उछल सकती है। nasal congestion हो सकता है, यानी कि nasal congestion हो सकता है, आपकी नोज़ बहुत ज़्यादा रन हो सकती है, नोज़ बह सकती है और आपको वॉमिटिंग हो सकती है, नोजिया हो सकता है। अदर जीआईटी प्रॉब्लम हो सकती है, जो आपके गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक होती है उसमें कई तरह की आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। एक बहुत मोस्ट कॉमनली कॉजेस होता है एनाफाइलैक्सिस। एनाफाइलैक्सिस जो होता है ये एक लाइफ थ्रेटिंग प्रॉब्लम होती है, रिएक्शन होती है। तो ये, ये जो होती है एलर्जी किस तरह से होती है, तो ये होती है एक egg allergy. क्या होती है, कैसे होती है, तो अब हम बात करेंगे इसके symptom के बारे में। इसके symptom क्या-क्या देखने को मिलते हैं। इसके जो मोस्ट कॉमनली symptom होते हैं, यानी कि egg allergy हर व्यक्ति को जो होती है अलग-अलग होती है, यानी कि हर व्यक्ति को एग अंडे से एलर्जी नहीं हो सकती और जिन लोगों को होती है तो वो अलग-अलग होती है, हर किसी को नहीं हो सकती। तो इसके जो मोस्ट कॉमनली symptom आपको देखने को मिलते हैं ये कैसे होते हैं, अंडे के तुरंत खाने के बाद एलर्जी देखने को मिल जाती है, यानी कि जब अंडे का हम तुरंत ही इस्तेमाल करते हैं तब ये एक ही दम देखने को मिल सकते हैं, तुरंत ही देखने को मिलती है। तो इसके जो कॉमन symptom होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, skin infection हो सकता है, आपकी स्किन के ऊपर जो हो सकता है वो इन्फेक्शन हो सकता है किसी तरह का, पित्ती का उछलना हो सकता है, यानी कि hives जिसे बोलते हैं, पित्ती का उछलना जिसे बोलते हैं। पित्ती जो होती है ये एक मोस्ट कॉमनली कॉजेस होती है एलर्जी का, सबसे ज़्यादा एलर्जी में पित्ती ही उछलती है, तो ये मोस्ट कॉमनली कॉजेस होता है। nasal congestion होता है, running noses होती है, sneezing हो सकती है, जीआईटी इरिटेशन हो सकता है आपको, और कफिंग हो सकती है, आपका चेस्ट में पेन हो सकता है, चेस्ट इरिटेशन हो सकता है, और आपको सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, चेस्ट टाइटनेस हो सकती है और शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग, ये दिक्कतें आपको देखने को मिल सकती हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा सीवियर एलर्जी हो जाती है तो आपको एनाफाइलैक्सिस की प्रॉब्लम हो सकती है, ये लाइफ थ्रेटनिंग प्रॉब्लम होती है। तो ये इसके कुछ symptom होते हैं जो एलर्जी के अंदर देखने को मिलते हैं। अब हम बात करेंगे इसके कुछ कॉजेज़ के बारे में कि किस कारण से फूड एलर्जी या egg allergy हो जाती है। हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है ओवर रिएक्ट के कारण, इम्यून सिस्टम के ओवर रिएक्ट के कारण जो होती है फूड एलर्जी हो जाती है। इम्यून सिस्टम गलती से जो एग की प्रोटीन होती है, जो एग हमने इस्तेमाल किया है उसकी जो प्रोटीन होती है उसको हार्मफुल एजेंट समझ लेता है। हार्मफुल एजेंट समझने के बाद जब आपका बच्चा या आप अंडे का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि फूड जिससे एलर्जी हो रही है उसका इस्तेमाल हम कर रहे, करते हैं, तो उसकी वजह से जो प्रोटीन होती है वो हार्मफुल एजेंट समझ लेती है और जो हमारा एंटी जो हमारा इम्यून सिस्टम होता है वो हिस्टामिन नाम का जो एक एंजाइम होता है हमारी बॉडी के अंदर, हिस्टामिन को रिलीज़ करने लगता है। हिस्टामिन एक एंजाइम होता है, तो उसकी वजह से फूड एलर्जी हमें देखने को मिलती है। तो इसके कारण फूड एलर्जी होती है। अब फूड एलर्जी जो मोस्ट कॉमनली जो होती है वो एग योक से भी होती है और वाइटिस एरिया होता है उससे भी होती है। जो पीली जर्दी जिसको हम बोलते हैं, एग योक जिसे बोलते हैं, उससे भी होती है और वाइटिस एरिया से भी होती है, जो वाइटिस सब्सटेंस होता है उससे भी होती है। लेकिन मोस्ट कॉमनली जो होती है वो वाइटिस वाइटिस एरिया जो होता है एग का, उसके कारण होती है। तो ये होती है कौन कौन से कारण होते हैं egg allergy के। अब हम बात करेंगे इसके कुछ रिस्क फैक्टर के बारे में। पहला जो इसका रिस्क फैक्टर होता है वो होता है एटोपिक डर्मेटाइटिस। एटोपिक डर्मेटाइटिस एक एलर्जिक कंडीशन होती है, स्किन रैशेस कंडीशन होती है, ये स्किन में कंडीशन होता हो जाती है, यानी कि डर्मेटाइटिस प्रॉब्लम होती है। जिन बच्चों के अंदर ये प्रॉब्लम या जिन लोगों के अंदर, बच्चा हो या बड़ा हो, एडल्ट हो, जिनके अंदर ये एटोपिक डर्मेटाइटिस प्रॉब्लम देखने को मिलती है, उनमें नॉर्मल लोगों से ज़्यादा उन लोगों में ये एलर्जी देखने को मिलती है। ठीक, दूसरा होता है इसका फैमिली हिस्ट्री। अगर आपकी फैमिली में किसी को हिस्ट-, फैमिली में किसी को egg allergy है, जैसे कि आपके मम्मी को, आपके पापा को, या आपके बड़े भाई को, या आपके सिस्टर को, या किसी को भी अगर egg allergy है तो आपको होने के भी चांसेस इसमें हो सकते हैं। तीसरा इसका मोस्ट कॉमन होता है एग, क्योंकि एग से एलर्जी हो रही है तो एग तो इसका मोस्ट कॉमनली कॉजेस हुआ। ये जो होती है बच्चों में ज़्यादा होती है, यानी कि एग से एलर्जी, एग से होने वाली एलर्जी बच्चों में ज़्यादा होती है, एडल्ट में कम देखने को मिलती है। तो इन चीज़ों से बहुत ज़्यादा बचना चाहिए अगर आपको एलर्जी हो रही है। अब हम बात करेंगे इसके डायग्नोस और टेस्ट के बारे में, इसके अंदर कौन-कौन से टेस्ट कराए जाते हैं। पहला इसका टेस्ट होता है skin prick test, skin prick test होता है। दूसरा इसका ब्लड टेस्ट भी आपका डॉक्टर करा सकता है। तीसरा होता है फूड एलर्जन टेस्ट, फूड से किन किन फूड से एलर्जी हो रही है उस तरह का टेस्ट इसमें कराया जाता है। तीसरा होता है फूड ट्रैकिंग और एलिमिनेशन डाइट, ये टेस्ट इसके होते हैं। अब हम बात करेंगे इसके treatment के बारे में कि इसका treatment किस तरह से करना चाहिए। तो सबसे पहला जो इसका treatment होता है वो एग अवॉइड होता है, यानी कि आपको जो है अवॉइड करना चाहिए एग को। जो एग का आप इस्तेमाल कर रहे हैं उस एग को आप अवॉइड करें बिल्कुल भी, तो ये बहुत ही मोस्ट कॉमनली इसका treatment होगा। दूसरा होता है एंटी हिस्टामिन मेडिसिन। कुछ मेडिसिन्स होती हैं जो आपकी बॉडी में हिस्टामिन रिलीज हो रहा है उस हिस्टामिन को रोकने के लिए एंटी हिस्टामिन मेडिसिन दी जाती हैं, जिससे आपकी एलर्जी को कंट्रोल किया जाता है। ओके, तीसरा जो मोस्ट कॉमनली होता है, अगर आपको बहुत ही ज़्यादा सीवियर एलर्जी हो गई है तो आपको एपिनेफ्रिन का इंजेक्शन दिया जाता है, जिसको हम इमरजेंसी इंजेक्शन भी बोलते हैं। तो ये एपिनेफ्रिन इंजेक्शन जो होता है ये एलर्जी को एलर्जी हो जाती है तो इमरजेंसी में एलर्जी को रोकने के लिए दिया जाता है। ओके, तो ये हो गई पूरी किस तरह से egg allergy होती है, उसके कारण, उसके साइन एंड symptom, उसका टेस्ट कौन-कौन से होते हैं, तो ये पूरी जानकारी हो गई। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो मेडिकल से रिलेटेड और मेडिसिन से रिलेटेड मैं आपके लिए लाता रहता हूँ इसी चैनल में। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।